2, 1, 0 Lift off normal Bright morning of the new year's day made brighter by a majestic lift off PSLV C58 carrying India's x-ray polarimetric satellite towards its destination Due to tracking जी हाँ इस वर्ष का प्रथम प्रमोचन Shri Arigota के प्रथम प्रमोचन मंच से PSLV C58 का हमने सफलतापून उथापन देखा और यह अपनी उद्धिष्ट कक्षा की ओर निरंतर बढ़ता हुआ तथम चरंड का निश्पाद में पूरी तरह सामान्या Nominal thrusting by PS1 stage Nominal burn time for the strap-on is 70 seconds and the core motor for 109 seconds इस समय यान अपने अधिक्तम गतिक दाग से गुजरता हुआ प्रथम चरंड का कुल प्रज्वलन का 110 seconds का होगा तथ परशात यसे यान से प्रिथक कर दिया जाएगा शार्च ट्रैकिं स्टेशन करेंटली ट्रैकिंग दाग से प्रिथक कर दिया गया है तथा कोर बूस्टर अभी वी प्रज्वलित है प्रथम चरंड का प्रिथक कन तथा अदूती चरंड का प्रज्वलन इस घटनाकरम पे अगला है प्रथम चरंड का प्रिथकन तथा दूती चरंड का प्रज्वलन फ nonprofit सेपरेट अचिए इंजिन स्टा्ड स्टेव गया धार्च इन सिए्टिया इसकी फॉछिए है प्रथम चरंड को सिफलता पूर्वकि यान से प्रिथक किया गया है और दृतिये चरंड का प्रजोलन शुरू हो चुका है. There is a confirmation from the range operations director that the second stage has commenced its operation. Second stage performance normal. As the altitude right now is almost at the verge of the dense atmosphere, closed loop guidance has been initiated. The next flight event is eagerly awaited. The next flight event is payload fairing separation. दृतिये चरंड का निश्पादन सामान्य है. इसका कार्यकाल 152 स्केंड का होगा और इस दौरान यह कुल 800 किलोन्यूटन का प्रणो दुत पन्नकर यान को अदिशा की ओर ले जाता है. इसका कुष्टी हो चुकी है. उश्मा कवच को यान से प्रिथक कर दिया गया है. Second stage performance normal. There's a confirmation of payload fairing separation and a nominal thrusting by the second stage of PSLV. दृतिये चरंड तरल नूदक पर आधारी चरंड है. इसमें UDMH और N204 को इंदन के तरह इसमाल किया जाता है. वरतमान में विकास इंजन नामक इस दिटी चरंड के इंजन द्वारा प्रणो दुत पन्न किया जा रहा है. By the time PS2 completes its operation, the altitude of the launch vehicle will be 161 km and relative velocity of 4.5 km. तैसरो जाया नव्या मुही में ची वाईशिश्टा अपन बगता है. ब्लैक होल सार्ख्या खगोलिया निर्मीति मागेल रहस्य उलगण न्याचा प्रयतन हा केला जाडा रहा है. पी एसलवी C58 एक्सपो साट सह दहा अन्य उपगरह सुधा प्रक्षेपीत के लिल्या है. खगोलिया स्त्रोतान करनों होना रहा क्षवकिरण उत्सर जना सा अभ्यास करना रहा इस्त्रो सा हाप पहिला जुपगरहा है. दोनजार सत्रा पस्न मोही मेला सुरुवाज जलिया या मोही में साथी साड़नों कोटी इतका खर सही आलाए. ता लॉज्जिंग चा 22 मिंटा नंतरा ता एक्सपो साट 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 निर्धारित कक्षे मधे तईना थोडा रहे. नुकतास्तु प्रक्षपित जलेला एक्सपो साट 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 निर्मिती करने ता लिलिये. तब रम्हन नतिल 15 सरवाधिक समकडा रहे स्तुरोतां सा अभ्या साट निर्धारित करने तिर्णा रहे. पूर्ण भारती या बनावटी चे असे ही सटले की अप्रियाता खासियता हिच. यान की उचाई निर्धार बढ़ती हुई. वर्तमान में 170 किलो मेटर की उचाई प्राप्त कर चुका है. तथा सापेक्ष्ट गती 5 किलो मेटर पती सेकेंड. तिर्टिय चरंड, HPS 3, High Performance 3rd Stage, कुल 240 किलो न्यूटन का प्रणो दुत्पन कर रहा है. और यान को दिशा की ओर ले जा रहा है. शार और पोर्ट ब्लेयर, Tracking Stations are currently tracking the vehicle trajectory. during the operation of PS3, the rocket gains an altitude of 45 km.